हर्याना की जिन्दा दिली, हर्याना का आद्मी, हर्याना का जोर, हर्याना का मैनत, हर्याना की इमानदारी, हर्याना की देश बक्ती ये पूरी दुनिया में मशूर है इसलिए मशूर है कि जमीन का टुकडा तो छोटा है लेकिन हर्याना के लोगों का जमीर बहुत बड़ा है हर्याना के लोगों ने कभी अपना जमीर नहीं बेचा हर्याना के राजनितिक रूप से दर्शन कराए प्रोफेसर रामगिलाज सर्मा जी ने तो इस उबाज जी एक किस्सा सुनाते हैं एक गाउ में दो भाई उक्का पी रहे थे एक लड़के का बापू और एक उसका ताउ इतने में एक लड़का आ गया तो अपस में दोनों भाई बात कर रहे थे ये छोरा जवान हो गया अब इसका ब्या कर दें ये बात छोरे के कान में पड़ गी और इतने में ताउ ने आवाद लगाई बोला थोरा चिलम बरत्या ठंडी होगी तो लड़का मुड़के बोला ताउ चिलम तो बर लाओंगा अपने जिकर योई चालनों थे जो इप चला राख्यों तो देखो चुनाव को टाईम है और मोदी जी को गुणगान सगणा ही कर वे लेकिन मैं उरह आयो जो मने सगणा राम राम करी अब बताओ देश में दो ही विचार दा रहा हैं एक तो बह हैं जो राम ने मानने रहे हैं जो राम लिकड़ गयो यदि कोई कई बोला जी का राम केवा को रोटी चाहिए लेकिन मोदी के राज में रोटी भी मिली और राम को गुणगान भी होए और राम को महिमा मंदन भी होए